हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में स्वागत है। यहाँ पे सुबह सुबह का टाइम हो रहा है, जो पानी आता है हमारे यहाँ, जैसे कि मैंने कई बार बताया, तो पानी आ रहा था। जब मैं बाथरूम में नहाने गई तो आधे कपड़े वहाँ धुल गए थे, आधे नहीं धुले थे, मतलब एक बार रह गया था, हाँ, थोड़ा बहुत रह गया। मैंने बोला जब बाहर पानी उससे धो लूँगी, तो पानी चला गया। एक बाल्टी से यहाँ निकाल लिया और सोना अपना मुँह धोने में लगी हुई है। इस बाल्टी में गर्म पानी है तो गर्म से धो रही हूँ, मैं बोल रही हूँ मत धो <laughs> सो के उठी है तो देखिए मुँह धो के चली गई। बच्चों को होता है ना, गर्म पानी से मैंने मुँह धुला दी क्योंकि वो सो के उठे हैं ना। मैं काफ़ी देर पहले ही उठ गई थी, मैं नहा ली हूँ और ये मेरे कपड़े हो गए हैं जो कि रोज़ के रोज़ धो लेती हूँ और अंदर धो लाई थी, यहाँ पे एक बार और धो के सुखा दूँगी। मौसम ठीक है, मतलब ठंडी हवाएँ चल रही हैं, पर ये है खुला है, बारिश वगैरह का डर नहीं है। तो मैंने जर्किन, अपना कोट ये सब धो दिया है और बस यहाँ पे मार दूँगी वाइपर। और कपड़े अभी नहीं सुखाऊँगी, थोड़ी देर नचोड़ मतलब नचोड़ के इनका पानी झड़ने दूँगी, फिर लेके जाऊँगी, क्योंकि फिर पट टपकता हुआ सीढ़ियों पे जाता है ना, तो गिर जाता है कोई ना कोई। और यहाँ पे ये सारी बाल्टियों को मैं धो दूँगी और कपड़े धुल गए। देखिए बहुत सारे कपड़े धोए थे और रोज़ ही हो जाते हैं, क्योंकि बच्चे को नहलाना, फिर उनके कपड़े, फिर आ, क, बच्चों के नहीं हो तो फिर इनके होते हैं, तो इनके धोना अपने। सर्दियों में एक एक कपड़ा तो पहना नहीं जाता है, आ, मतलब इनर ले लो, सेंडू बनियान ले लो, फिर एक और ले लो, फिर शर्ट ले लो, फिर पैंट ले लो, मतलब बहुत सारे कपड़े हो जाते। कपड़े होते होते मतलब इतना सारा ढेर लग जाता है। और बल्कि मैं एक भी दिन ऐसा नहीं जाता जिस दिन मैं नहीं धोती हूँ, रोज़ के रोज़ धोती हूँ, रोज़ ही हो जाते हैं। बारिश होती हो तो आपने देखा ही है कूलर पे मतलब आधे सूख जाते, कूलर पे अंदर कमरे में कपड़े डाल लेती हूँ, क्योंकि फिर मुझे पता है अगर मैं एक दिन नहीं धोऊंगी क्योंकि बहुत सारे कपड़े हो जाएंगे, तो मैं इतना वो नहीं लेती, मैं रोज़ के रोज़ धो देती हूँ। और मैं बाल्टियों को अच्छे से साफ, सफ़ेद कलर की बाल्टी है तो मैं अच्छे से साबुन लगा लगा के इनको धो के और रख दूँगी और समेट दूँगी। यहाँ पे कर दूँगी सफाई और कपड़े दो ढाई घंटे के बाद डालूँगी, क्योंकि अभी मुझे अपने चाय पीनी है और बॉडी लोशन वगैरह लगाना उसके बाद।
कैसे हैं आप सब लोग? और जा रही हूँ खाना बनाने के लिए और आवाज़ आ रही है, ये भी आ गए गाड़ी ले, बहुत ठंड है, बहुत ज़्यादा। पालक आलू बना रही हूँ और मैं कैसे बनाती हूँ वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। गाड़ी की आवाज़ आ रही होगी, ये आ गए हैं। तो ये पालक मैंने पकौड़ी भी बनाई थी, इसकी आपको याद होगा, और थोड़ा बचा लिया था, तो आज पालक और आलू बनाऊंगी। काटूंगी वगैरह कुछ नहीं, डायरेक्ट उबलने के लिए रख दूंगी। हाँ जाने दो।
तो ये पालक वगैरह, पालक और पालक के आलू बनाऊँगी। ये मैंने धो के, पहले से मैंने धो के थैली में ही पैक करके रख देती हूँ, क्योंकि ना थैली में थोड़ा मुरझाता नहीं और ताज़ा ताज़ा सा रहता है। तो सब आ, कल बोल रहे थे कि सब्ज़ी धो लिया करो तो धो के ही फ्रिज में रखते हैं। पर ये है ना थैली में ही मैं रख देती हूँ ये पालक मेथी ये हरी सब्ज़ी हुई इससे मुरझाती नहीं है। तो धो के इसमें रख दिया था अभी मतलब थोड़ा सा है तो मैंने बोला पालक आलू बना लेती हूँ और अभी फिर से धो के और उबलने के लिए रख दूँगी। और जब तक मैं देखिए आलू मैंने चार पाँच आलू लिए और बड़े बड़े पत्ते निकाल के अच्छे से धो के उबाल लूँगी और ये आ ही गए हैं। इन इनके लिए मैंने रख दूँगी चाय और चाय बनाऊँगी मैं अलग सी जो कि दिखाती हूँ। मैं पालक आलू मतलब बहुत टाइम बाद बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया क्योंकि इनको थोड़ा पसंद नहीं है, कम इनको पसंद है। तो ये देखिए ये आ गए हैं, ये बस अपना हाथ पैर धोएँगे और इनका इनका आज मुझे इनकी भी जर्किन वगैरह धोनी है, पर आज नहीं धोऊँगी, वो कल धोऊँगी, इनका मांस वगैरह गंदा हो जाता है, क्योंकि जब मैं कपड़े वपड़े धो लेती हूँ ना फिर आते हैं तो थोड़ा मुझे आलस आ जाता है तो इसलिए। और तो चलिए इनको मैं धो के और फिर कर देती हूँ, ये भी अपना मैं इनकी बाल्टी भर दूँगी तो ये अपने हाथ पैर धो लेंगे। और देखिए ये मैगी लेके आए बच्चे, बच्चों के लिए उस वाले चूल्हे पे मैगी बनने के लिए रख देती हूँ। मन था इनका, क्योंकि बाहर बच्चे अच्छे खा रहे थे ना पड़ोस में, तो बंसी का भी मन कर गया, मैंने बोला ठीक है मैं बना देती हूँ। और मैंने आलू और पालक उबलने के लिए रख दिए। जब तक मैं हरी मिर्ची, प्याज, टमाटर ये सारा का सारा तैयार कर लूँगी और उधर बच्चों का फरमाइश भी पूरा हो जाएगा। ऐसी हो। और मैंने ना मयूर जग उस साइड कर दिया है क्योंकि यहाँ पर बच्चे पानी नहीं ले पा रहे थे इसलिए, और आटे का कंट जो भी डिब्बा है वो यहाँ रख लिया है क्योंकि ना उसमें थोड़ा दिक्कत हो रही थी इसलिए। और इनसे बातें कुछ ना कुछ कहती जा रही थी, बातचीत करती जा रही, खाना बनाती जा रही थी। खाना ना ये आ जाते हैं तो तभी मैं बनाती हूँ, गरम गरम सेकती जाती हूँ। ठंडी रोटी ना फिर अजीब सी है ठंडी, इन्होंने ना शुरू से ही ठंडी रोटी नहीं खाई, मतलब गरम रोटी खाने की इनको आदत है, तो मेरा खाना लेट हो जाता है कभी कभार तो, और कभी कभार जल्दी भी आ जाता, मतलब टाइम टेबल नहीं है ना इनका, तो कभी भी आ जाते तो मैं अपना रखती हूँ और जब मर्ज़ी बना देती हूँ। तो देखिए उधर मेरा पालक उबल रहा है, उधर मेरी मैगी हो रही, मतलब फटाफट से काम सारा मेरा होता जा रहा है। और बच्चों की भी मतलब सबकी फरमाइश <laughs> पूरी करने की कोशिश करती हूँ और हो भी जाती है। और इनसे पता नहीं क्या क्या देखिए कितनी जल्दी जल्दी बातें कर रही हूँ क्योंकि वीडियो स्पीड पे दे दी है। अब मुझे काम पता नहीं चलता, ऐसी बातें करते करते काम आ, हो जाता है। तो उधर मेरी मैगी बन गई और बन सॉरी बन जाएगी, बच्चों को खिला दूँगी। और ये देखिए इधर मैं आ, मेरी आलू मेथी उबल गई है। इनको तड़का देने के लिए हींग, सूखी मिर्ची का मैंने लिया है और जीरा डाला है। और इसको पकाने के बाद इसमें पालक और ये डाल देंगे। और आप लोग बताइएगा आप लोग कैसे बनाते हो। और ये मैंने डाला अदरक जो कि मैंने कूट के तैयार करके सब कुछ रख लिया था। और बड़े-बड़े दो प्याज मैंने काटे थे और इसको अच्छे से भून के फ्राई करके फिर अपना उसमें कर लूँगी। और ये देखिए, और पालक आलू चावल के साथ भी अच्छे लगते हैं, रोटी के साथ भी अच्छे लगते हैं, किसी के भी साथ खा लो। सूखी सब्ज़ी है, सूखी सब्ज़ी हो या कुछ भी हो, अच्छा लगता है ये हरी सब्ज़ियाँ। और हमारे यहाँ तो पास में ही खेत हैं, मतलब खेत में से जाके ले आओ, और मतलब हरी हरी सब्ज़ियाँ सारी आती हैं तो दिक्कत नहीं होती है। ज़्यादातर यहाँ पे ना हरी सब्ज़ियाँ ही मिलेंगी। जैसे थोड़ा मैं निकलती नहीं हूँ, निकल के जाऊँ तो खेत में से खुद से तोड़ के ला सकते हो आप जाके। तो कोई आ, मतलब बहुत अच्छा है, खेतों में से हरी हरी सब्ज़ी खाने का मौका मिलता है। तो यहाँ पे ये डाल दिया सारे मचा, जो भी हमारे मैं मसाले हैं, मैं अपने ज़्यादा खाती हूँ, आप लोग कम ज़्यादा खा लीजिए और रेसिपी ट्राई करिएगा, फिर मुझे बताइएगा। तो ये था, सोच रही थी क्या बनाऊँ, फिर थोड़ा पालक रखा था, क्यों वेस्ट करना, आ, काम में ही ले लेना है। तो इसलिए आज वैसे आया था सोया पालक सरसों गली में बेचने के लिए, मतलब काट के दे रहे थे वो, पर मैंने नहीं लिया। फिर मुझे याद आया मेरा तो पालक रखा हुआ है इसलिए। तो देखिए आलू उबल गए हैं, पालक उधर रख दिया है मैंने, क्योंकि उसको थोड़ा थोड़ा सा खूद दूँगी। मैंने काटा आटा नहीं है क्योंकि काटने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही हो जाता है। अभी देखिएगा कितने अच्छे से मैश हो जाएगा। और आलू मेरे नए नए आलू हैं, नए आलू की सब्ज़ी आपको पता है अभी बहुत अच्छी बनती है। आ, कैसे भी करके आलू नए आलू की सब्ज़ी बना लो, आ, अच्छा ही अच्छा लगना ही लगना है। और सर्दियों में आप अभी यहाँ सिटी में तो नहीं, गाँव में द, मठ मठ हमारे यहाँ लस्सी को मठा बोलते हैं, मठे के साथ खा लो, किसी के भी साथ खा लो, बहुत अच्छी लगते हैं। सुबह पहले उबल जाते थे, पर वो दिन आजकल कहाँ सिटी में कहाँ, गाँव में जब मैं नानी के घर रहती थी बहुत सारे आलू सुबह उबल जाते थे और उनको फ्राई कर लेते थे सिल पे मसाला पीस के और फिर खाते थे, मतलब बहुत अच्छे लगते थे। वो दिन याद आ रहे हैं। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ चाय, जो कि गुड़ की। आज गुड़ की चाय पीनी है और कौन-कौन गुड़ की चाय पीता है बताइएगा ज़रूर। तो उधर मेरी चाय बन गई है गुड़ की, उसमें अदरक वगैरह कुछ नहीं डाला था। ये देखिए बन भी रही है और दूध डाल दिया। और इधर मेरी देखिए कितनी सुंदर सब्जी बन के तैयार हुई है और गुड़ की चाय भी बन गई, अदरक वगैरह कुछ नहीं डाला था और सब्जी रे, रेडी है। और यहाँ पे शाम का टाइम हो गया है, पाँच या छः बज रहे होंगे। मैं सो गई थी और अब जा रही हूँ छत पे कपड़े लेने के लिए। सोना रोने लगी थी, मम्मी मुझे भी जाना, तो मैं उनको भी ले गई। और देखिए सबके कपड़े उड़ उड़ के नीचे गिर गए हैं। तो कपड़े उठाए, सूखे नहीं हैं, मतलब हल्के हल्के सूख गए हैं। ये देखिए, और नज़ारा काफ़ी अच्छा हो रहा है। तो ये सारे कपड़े ज़मीन पे उड़ गए हैं, मैंने चिमटी वगैरह नहीं लगाई है ना, तो इसलिए। और छत सारी गीली है क्योंकि पाँच छः दिन लगातार बारिश हुई थी इसलिए। तो चलिए कपड़े उठा के ले चलती हूँ, जो सूखे हैं वो तय करके रख दूँगी और वो गीले हैं वो डाल दूँगी। और ये देखिए सौन दोनों बहनें लगी हुई हैं खेलने में, छोटी बनाने में।
का पूरे दिन इन लोगों का ऐसे ही जाता है, ये ऐसे ही जाता है लड़ते भिड़ते। ये देखो, और सोना ही ज़्यादा वो कर लेती हैं, पर चलिए कोई नहीं, इन्हीं से दिन होता है। तो यहाँ पे लगा रही हूँ मैं रात का बिस्तर, बेड साफ़ कर लिया है मैंने। मैंने बोला इनकी खाट बिछा देती हूँ और ये गद्दा है जो कि रुई का है, इसके ऊपर मैंने अपने हाथ से कवर चढ़ा रखा है अपनी मशीन से ही। छोटे मोटे काम ये करती रहती हूँ। <laughs> कूलर का कवर हुआ, ये इन चीज़ का कवर हुआ, मैं बनाती रहती हूँ। और सोना की मस्ती ये देखिए, और वंशिका गई है, पता नहीं बाहर खेल रही होगी, बाहर आग जल रही है ना, हॉल में जो पड़ोसी सब रहते हैं ना, आग वगैरह जला के बैठे रहते हैं ना, तो उनके साथ बैठी होंगी और मैं बिस्तर लगा देती हूँ। और बस ये हो गया रात का खाना पीना हमारा हो गया है, बना लिया था। और देखिए कैसा लग रहा है बिस्तर लग के, तो ये है हमारा बिस्तर, ये था मेरा पूरा दिन का काम। कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। सोना आ गई है, वंशिका भी, ये देखिए खेलनी मस्ती इनकी मतलब चालू है। वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा, और कोई कमी हो वीडियो में तो मुझे बताइएगा, मैं सुधार करने की कोशिश करूँगी।
चलिए आज का वीडियो मैं एंड कर रही हूँ, रात को कर रही हूँ। साढ़े आठ बजे हो रहे, बिस्तर वगैरह लग गया है और हम नए घर के लिए कुछ सोच रहे हैं और आज बहुत लेट एंड कर रहे हैं।
लेकर लो।
हमारे यहाँ पे मतलब रसोई खाली, मैं इनसे बोल रही हूँ रसोई रसोई ले लो, मतलब थोड़ा कमरा खाली हो जाएगा, अच्छा लगेगा। पर ये बोल रहे हैं अभी इतना नहीं है, अभी बाद में लेंगे। वो थोड़ा कमरा भरा भरा लगता है, क्यों लें क्या? <laughs> बोलो ना।
बजट ही नहीं है तो क्या करोगे ले करके? बजट के हिसाब से करना चाहिए। ये कहाँ है यार बारह
अभी तो और तो देखो वो किचन बहुत महँगा दे रहे हैं, हम सोच रहे हैं रूम यही रहे, किचन बोल वो वाला ले ले, पर बहुत
बारह सौ रुपये किचन दे रहे हैं, क्या करेंगे किचन लेकर?
बारह सौ रुपये की किचन दे रहे हैं, किचन किचन। फिर ये बहुत महँगा पड़ेगा। मैं सोच रही हूँ मतलब थोड़ा जैसे कमेंट आते हैं कि बहुत पूरा सेट है ना, तो सोच ये ना फिर थोड़ा फैला फैला लगता है फिर
पूरा सेट लेंगे एक। हाँ। जो अपने कमरे से टच हो ना, वो लेंगे।
हम्म हम्म तो इसलिए मैं चाहती हूँ जो मतलब आ, मैं इसलिए इतनी थोड़ी सी कंजूसी करती हूँ, कुछ भी समझ लीजिए कि मैंने जो हम लोग दोनों ने देखा वो बच्चे ना देखे, इसलिए इतना ठीक है कम में कर लेते हैं, कम में एडजस्ट कर लेते हैं, पर जो कुछ हमने देखा हमारे बच्चे ना देखे।
वाह।
जो कुछ भी करना चाहती हूँ मैं बच्चों के लिए करना चाहती हूँ, खुद के लिए मुझे कुछ नहीं चाहिए। तो ये था, इसलिए मेहनत कर रही हूँ। और छोटे से मैं इतने टाइम किया, वो बोला मैंने रूम दिखाया था तो कमेंट करे थे कि दी, खूब सारों ने बोला कि दी मत लो अभी, अभी इसमें ही ठीक है, पर कुछ ने बोला, फिर मुझे भी लगा हाँ थोड़ा कमरा मतलब खाना बनाओ तो फैल जाता है, वैसे फैल जाता है। फिर रसोई खाली भी हो गई है, पर बहुत बजट से बाहर दे रहे हैं तो फिर हमने बोला नहीं लेते हैं। किचन में सेट हो जाता है ना सामान तो सारा मतलब कमरा साफ़ सुथरा रहेगा। पर देखते हैं अभी ये बोल रहे हैं बात करेंगे या नहीं तो देखते हैं क्या है क्या नहीं है, फिर मैं आपको बताऊंगी। मैं चाहती हूँ जो हमें नहीं मिला हमारे बच्चों को मिले, इसलिए मैं यहाँ पे इतना वो करने की कोशिश कर रही हूँ। चाहे हम ठीक है इससे छोटे भी रूम में रहेंगे, रह सकते हैं, पर हमें कोई दिक्कत नहीं है। क्या से क्या बातें करने पहुँच जाती हूँ मैं। तो चलिए इस वीडियो को एंड कर। दिमाग में मेरे तीन दिन से ये बात चल रही थी, इनसे भी शेयर की, फिर आज मैंने आप लोगों से सोचा, मैंने आप लोगों लोगों से कर लूँ।
ए
तो चलिए इस वीडियो को एंड कर देती हूँ।
ए बेटा
और आप लोग बताइएगा, तो आप लोग बताना मुझे कि एक मेरा आइडिया कैसा लगा कैसा नहीं लगा।
अच्छे से बनानी बना अब दोबारा नहीं होना चाहिए।
आप लोगों ने भी देखा मैं सादा सिंपल रहना चाहती हूँ, मैं सोना वंशिका इनके लिए बहुत कुछ करना चाहती हूँ, बहुत कुछ जो कि हर कोई सोचता है। तो चलिए गुड नाइट, मैं वीडियो का एंड कर रही हूँ। ओके बाय, और कल मिलेंगे अच्छे से ब्लॉग के साथ। ये सैटरडे का है, संडे को मिलेंगे, मतलब नहीं संडे को ये जाए मंडे को मिलेगा, है ना, सैटरडे है ना। <laughs> चलो ये तो सही से बोला मैंने।